नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Parag Tailors चैनल पर। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको ये जो मैंने थंबनेल पर फोटो दिखाई है, इस प्रकार के ब्लाउज़ की कटिंग बताने वाला हूँ। और देखिए, इतना बड़ा गला अगर आप कटिंग कर रहे हैं तो आपको मालूम है कि इस तरह के ब्लाउज़ की कटिंग में सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है shoulder गिरने का। और shoulder भी अगर अपना बिल्कुल बारीक छोटी पट्टी का हो तो फिर उसको कैसे कटिंग करेंगे, ये प्रॉब्लम बहुत लोगों की आ रही थी। तो इसी पर मैंने वीडियो बनाने का आज फैसला किया है और मैं इसी विषय पर वीडियो बना रहा हूँ। तो इस वीडियो में देखिएगा आप कि shoulder गिरने की सारी प्रॉब्लम कैसे ख़त्म होती है और फिर आप कटिंग कीजिए। देखिए, ब्लाउज़ की लंबाई है साढ़े तेरह इंच, चेस्ट है थर्टी एट, अपर चेस्ट है थर्टी सिक्स, कमर है थर्टी, shoulder इसका फोर्टीन एंड हाफ। और इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, कितनी चौड़ी पट्टी कैसे रखेंगे, ये सभी चीज़ें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। आस्तीन की लंबाई है पाँच और आस्तीन की गोलाई है बारह, आर्म होल है इसका फिफ्टीन इंच। देखिए, shoulder की पट्टी इसकी रखेंगे हम सवा इंच की, यानी वन पॉइंट टू फाइव, और बैक गला इसका रहेगा बैक नेक eleven point five zero, ठीक है। फ्रंट नेक इसका सिक्स इंच रहेगा। तो इसको हम कटिंग करेंगे। इस प्रकार का ब्लाउज अगर कटिंग करेंगे आप तो डायरेक्ट कपड़े पर मत काटिए, पहले आप क्या कीजिए, एक फर्मा बना लीजिए, ठीक है। और फर्मे कैसे बनते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ, और इसको हम कपड़े पर रखकर कैसे कटिंग कर सकते हैं वो भी आपको बताया जाएगा। देखिए, सबसे पहले अगर हमारी ब्लाउज़ की लंबाई है साढ़े तेरह इंच तो हमको इसको रखना है साढ़े चौदह इंच, ठीक है। और अब क्या करेंगे, यहाँ से अगर आपका चेस्ट फुल चेस्ट अड़तीस है तो आप इसको साढ़े पाँच इंच पर आर्म होल की लंबाई रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए गला हमारा है साढ़े ग्यारह इंच, तो इसको हमको बारह इंच पर रखना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे। अब देखिए यहाँ से मैं लगाता हूँ निशान, ऐसे एक निशान हमारा ये रहेगा ऊपर का, यहाँ पर एक मार्क हम लगाएंगे इस जगह पर, ठीक है। और यहाँ नीचे देखिए, नीचे आधा इंच का हमारा दबाव है, तो आधा इंच के दबाव को लगाकर भी हम यहाँ पर एक मार्क ऐसे लगा लेंगे। इस पर भी आधा इंच दबाव हमारा रहेगा, तो ऊपर भी एक मार्क हमको ऐसे लगा लेना है, ठीक है। अभी आपको समझ में आ गया है। मैंने इस पर है ना साढ़े पाँच इंच का आर्म होल की लंबाई रखी हुई है, क्योंकि ये गला मेरा बारह इंच है। तो मैं इसको देखिए आपको यहाँ पर कैसे एडजस्ट करते हैं, कैसे ये यहाँ पर shoulder को एडजस्ट करते हैं, अभी बताता हूँ। देखिए, अगर आपका गला बारह इंच का है तो आप क्या कीजिए, जैसे इसका shoulder है फोर्टीन एंड हाफ यानी साढ़े चौदह इंच, ठीक है। इस पर से आपको सीधे से ये दस इंच को गायब कर देना है, यानी एक इंच को, और यहाँ पर निकालना है साढ़े चार इंच का shoulder. क्यों निकालना है? क्योंकि यहाँ पर देखिए मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर रखा मैंने साढ़े चार इतना, हम यहाँ पर ऐसे दबाएंगे डेढ़ हेम्बर यानी आधा इंच में एक पॉइंट कम। यहाँ पर हमको shoulder पट्टी चाहिए डेढ़ इंच की, तो यहाँ रखेंगे। और यहाँ पर देखिए ये हमारा दबाव, ये गले की तरफ का दबाव रख लेते हैं, ये shoulder की तरफ का दबाव रख लेते हैं। और यहाँ पर गला कितना आ रहा है हमारा, सवा दो इंच और एक पॉइंट। आपको shoulder मात्र साढ़े चार इंच रखना है अगर इस प्रकार से गला को बनाते हैं तो। और देखिए इसका जो गणित रहता है ना, मैंने आपको बताया साढ़े चौदह है तो यहाँ से एक को हटा दीजिए, साढ़े चार रहेगा अगर बारह इंच का गला आपको पहनना है तो। इसको मैंने यहाँ पर लगा लिया है, देखिए सवा दो और एक पॉइंट पर गला रहेगा। नीचे का गला कितना रहेगा हमारा, इसका रहेगा हमारा साढ़े तीन और एक पॉइंट। अब देखिए यहाँ रखेंगे ऐसे और यहाँ मिला लीजिए, और इस गले की गोलाई हम देंगे ऐसे, ठीक है। गला नीचे की तरफ चौड़ा है तो इस प्रकार से गोलाई आपको देना पड़ेगी, ठीक है। तो मैं देखता हूं कि आज कमेंट कितनी आती है कि इस ब्लाउज़ की स्टिचिंग भी बताई जाए। और यहाँ देखिए ये जो ऊपर है ना, पाव इंच का आपको ऐसे डाउन दे देना है। यहाँ पर पाव इंच का आपको डाउन देना है पॉइंट टू फाइव, ठीक है, ऐसे। अब देखिए यहाँ का मेजरमेंट कैसे उठाते हैं। सबसे पहले मैं लगाता हूँ यहाँ पर आठ इंच पे एक मार्क। मैं यहीं पर ऐसे ही लगाता हूँ हमेशा, क्योंकि मैंने इसी पे काम किया है तो मुझे ये मालूम है कि इस तरीके से ब्लाउज़ में यहाँ पर झोल नहीं आएंगे। अब देखिए यहाँ से मैं नापूंगा, अपना नौ इंच है ना, अपर चेस्ट वन फोर, जिसे थर्टी सिक्स अपर चेस्ट है उसका वन फोर आता है नाइन इंच। मैंने यहाँ से ऐसे रख लिया नाइन इंच यहाँ पर, ठीक है। अब ऐसे में अगर नापेंगे आप तो ये साढ़े आठ इंच आएगा, मतलब यहाँ पर आधा इंच हो जाता है मेरा कम हमेशा। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, ऐसे रखेंगे, पहले नाप लेंगे ऊपर साढ़े चार इंच, नीचे भी नापेंगे ऐसे साढ़े चार, और इस निशान को देखिए मैंने यहाँ पर ऐसे लगाया। अब देखिए यहाँ पर आपको कितना बढ़ाना है, जैसे अगर गला बड़ा छोटा रहता है तो उसके हिसाब से यहाँ पर चेंज होते जाता है। तो आपको क्या करना है हमेशा, जब इतना बड़ा गला कटिंग कर रहे हैं अपन ग्यारह बारह इंच का, तो यहाँ पर सीधे से हमको पौन इंच बढ़ा देना है, ठीक है, मतलब पॉइंट सेवन फाइव। और यहाँ से लेंगे हम ऐसे, ठीक है, ये देखिए ये। अब देखिए यहाँ पर से हमको कटिंग करना है, ये निशान हमारा गलत हो गया है तो हमको यहाँ से ऐसे रखकर आधा इंच दबाव का जो हमारा है ऐसे तिरछा रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर हल्का सा देना है हमको शेप, फ्रेंच कर्व की मदद से भी दे सकते हैं अपन ऐसे। ये देखिए ये हो गई मेरी बैक की ड्राइंग। अब देखिए यहाँ पर रखेंगे ऐसे, कितना आ रहा है ये 16 इंच, यानी हमारा ये आर्म होल आधा इंच बढ़ रहा है। ठीक है, अगर इस पोजीशन में आपका आर्म होल आधा इंच बढ़ रहा है तो आपको क्या करना है, मैंने बताया है पहले ही आपको, इसको पाव इंच आपको ऊपर कर लेना है। ठीक है, यानी अब ये मेरा कितने पे कटेगा, सवा पाँच इंच पर। ठीक है, आर्म होल हमारा सवा पाँच पर कटेगा तो ये हमारा बिल्कुल 15 तैयार आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जैसे हमारे कमर कितनी है थर्टी, थर्टी का वन फोर कितना आता है सेवन पॉइंट फाइव जीरो, तो यहाँ पर हमने सेवन पॉइंट फाइव जीरो यानी साढ़े सात पर निशान लगाया। यहाँ पर एक इंच की हम देंगे डॉट के लिए और डेढ़ इंच यहाँ पर रखेंगे मार्जिन। ठीक है, यहाँ से पहले हम ये निशान को तैयार कर लेते हैं ऐसे यहाँ, और ये दबाव का। ठीक है, अब देखिए यहाँ से ऐसे नापेंगे हम, ये साढ़े आठ इंच आ रहा है तो चार इंच पर रखेंगे, आधा इंच उधर धका देंगे। ठीक है, यहाँ चार इंच पर रखकर ये डॉट की मार्किंग, देखिए डॉट ये गला बड़ा भी हो गया है तो कोई बात नहीं, अपने को डॉट जो रखना है लगभग चार इंच का रखना ही है, है ना। अगर हम इतना डॉट नहीं रखेंगे, और जिन लोगों को मालूम नहीं है कि डॉट को फिनिशिंग कैसे देते हैं, हमारी स्टिचिंग का वीडियो ज़रूर देखना, डॉट को फिनिशिंग कैसे देंगे और यहाँ पर सल कैसे नहीं आएंगे। तो ये देखिए मैंने इसको डॉट के लिए एक इंच का ये मार्क लगा दिया, ये हो गया मेरा डॉट कंप्लीट। अब देखिए जैसे इस तरह का ब्लाउज रहेगा, ये डाउन जाएगा तो लगभग नीचे से आधा से आधा इंच के करीब में यहाँ पर ऊपर रखेंगे, और ये कहाँ से रखेंगे, जहाँ पर हमारा डॉट लगेगा ना वहाँ से। ठीक है, ऐसे ये डॉट लगने के बाद देख लेना कि ये सीधा हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर नहीं होता है तो थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, उसके लिए आपको स्टिचिंग का वीडियो देखना आवश्यक है। ठीक है, अब देखिए ये मेरी ड्राइंग तैयार हो गई है। अब देखिए ये बैक की कटिंग हो गई हमारी कंप्लीट। अब मैं आपको इसका फ्रंट कटिंग सिखाता हूँ। देखिए फ्रंट में हम इसका हुखाई कटिंग करेंगे, और अगर हमको बैक में हुखाई रखना है तो यहाँ से हम पाव इंच पट्टी बढ़ा लेंगे और कटिंग कर लेंगे। ठीक है, तो अभी आपको जो कटिंग बता रहा हूँ मैं फ्रंट में हुखाई के लिए, यहाँ पर रखेंगे ऐसे, और ये है मेरी आधा इंच दबाव के लिए। अब देखिए ये मैंने एक इंच नीचे बढ़ाकर रख लिया है। यहाँ पर हमको ऐसे निशान लगा लेना है, ठीक। अब इस भाग को यहाँ रखेंगे ऐसे वापस। ये देखिए लगभग एक सेंटीमीटर कम पड़ रहा है, कोई बात नहीं, इसको तो सीधा ही कटिंग करना है हमको। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने निशान लगाया ऊपर का, और यहाँ निशान लगा दूंगा मैं ऐसे सीधा, ठीक है। अब जैसे ये बैक का गला हमने कितना कटिंग किया था, ढाई इंच का, तो फ्रंट का गला हम जब हमारा छोटा रहेगा तो इसको कटिंग करेंगे हम तीन इंच का, ठीक है। फ्रंट का गला आधा इंच चौड़ाई में बढ़ा लिया जाएगा और इस निशान को भी आधा इंच इस तरफ रख लिया जाएगा। अगर shoulder की ऐसे कटिंग कर रहे हैं तो देखिए यहाँ रखेंगे ऐसे हम, ठीक है, यहाँ रख लिया। इस भाग को यहाँ पर निशान लगा लेंगे ऐसे, और नीचे देखिए ये जो निशान है इसको मिला लिया मैंने। अब मैं यहाँ पर मार्क तैयार कर लेता हूँ ऐसे, ठीक है। एक मार्क थोड़ा सा नीचे लगा लेता हूँ, ये बताता हूँ मैं आपको क्यों। ये मुझे ऊपर बढ़ाना था लेकिन मैं इसको नीचे बढ़ा देता हूँ। और इधर तरफ क्या रहेगा मेरा कटिंग में जाता ही है, तो ये देखिए यहाँ पर इसको निशान को ऐसे तैयार कर लिया है, ठीक है। ये एक इंच की यहाँ पर बढ़ी थी, आ चुकी है। अब देखिए यहाँ पर ये होगा मेरा आधा इंच दबाव का एक्स्ट्रा। अब क्या करेंगे, ये निशान मेरा है गलत और ये निशान सही है। इस निशान से हमको लगभग डेढ़ इंच ऊपर एक मार्क करना है ऐसे। देखिए ये नाइन इंच हमारा फ्रंट है थर्टी सिक्स का, इस पर पॉइंट सेवन फाइव एक्स्ट्रा बढ़ा देंगे तो ये हो जाएगा मेरा नाइन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। यहाँ पर हमको रखना है नाइन पॉइंट सेवन फाइव ऐसे। इस पर आपको मार्जिन अलग से नहीं देना पड़ेगी, मार्जिन इसमें साथ में है और आपको कहीं पर भी मार्जिन अलग से नहीं देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब बस्ट पॉइंट निकालते हैं हम। देखिए साढ़े नौ इंच इसका फ्रंट आ रहा है तैयार, तो इसको हम रखेंगे दस, सवा दस इंच रख लेते हैं ना, पॉइंट सेवन फाइव बढ़ा देंगे। यहाँ पर इसका फ्रंट है साढ़े नौ, तो पॉइंट सेवन फाइव बढ़ा दिया तो ये हो गया हमारा सवा दस। सवा दस इंच पर एक मार्क लगाएंगे ऐसे। ये देखिए यहाँ पर रखेंगे हम सवा दस इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और इस निशान को मैं लगा दूंगा यहाँ से ऐसे सीधे।
अब देखिए यहाँ पर मैं पॉइंट सेवन फाइव का एक्स्ट्रा बढ़ाऊंगा, ठीक है। क्यों बढ़ाऊंगा? क्योंकि मैं यहाँ पर डॉट देता हूँ पॉइंट सेवन फाइव का। तो इस निशान को क्या करना है हमको, जितना हमारा आया है ना उसको ऐसे लगा देना है सीधा, ठीक है। ये पॉइंट सेवन फाइव आ गया, ये साढ़े दस इंच है। यहाँ पर मुझे डॉट नहीं देना है, डॉट मुझे यहाँ देना है, तो मैंने क्या किया, ये पॉइंट सेवन फाइव आगे बढ़ा दिया। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब ये कटिंग यहाँ से नहीं होगी और ये यहाँ से नहीं होगी, यहाँ से कटिंग होगी सीधी ऐसे। तो इस पर आपको देना है आगे दबाव का, ये रहेगा मेरा दबाव। तो आप देखिए ये मेरा कंप्लीट निशान बन गया है। मैं यहाँ रखूँगा ऐसे ऐसे, और यहाँ पर से क्या करेंगे हम, पहले लगाएंगे एक ऐसे मार्क, ठीक है। और इस मार्क को हमको यहाँ पर रखकर करना है कंप्लीट। अब ये बैक का है, फ्रंट का इतना अंदर से कटेगा, तो कैसे कटेगा ये, ऐसे देख लीजिए, आपको पूरा ध्यान रखना है। ये हो गया मेरा फ्रंट, ये मैंने कट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर अब ये जाएगा मेरा यहाँ पर से दबाव, प्रिंस कट में कटिंग करूँगा इस जगह से। अब देखिए हमने क्या किया था, यहाँ से पॉइंट सेवन फाइव का रखा था टक्स, तो यहाँ पर देखिए ये ये मेरा पॉइंट सेवन फाइव का टक्स है। और यहाँ से देखिए हमको करना है कटिंग, ये आएगा मेरा दबाव, और यहाँ पर भी ये है मेरे पास दबाव। ये दोनों चीज़ मैंने कहाँ बढ़ाया आपको अभी बता देता हूँ। जैसे नाइन इंच इसका फ्रंट था, पॉइंट सेवन फाइव इसके लिए बढ़ाया मैंने यहाँ के लिए, और पॉइंट सेवन फाइव इसके लिए यहाँ से ये बढ़ा दिए, यानी ये वाला, ठीक है। ये कहाँ आ गया है, यहाँ पर। अब इसकी कंप्लीट हो गई है पूरी ड्राइंग। अभी आपको बताता हूँ इसका आर्म होल कैसे बढ़ाना है। देखिए अब इसको ले जाना है आपको ऐसे आगे, यहाँ रख लेना है, यहाँ से देखिए यहाँ मिलाना है और यहाँ पर रख लेना है, आ गया। और इस निशान को हमको यहाँ पर ऐसे लगा देना है, ठीक है, ऐसे। ये हो गया मेरा ड्राइंग। shoulder का आधा भाग आता है सवा सात, सवा सात का आधा आता है हमारा पौने चार इंच। तो हम पौने चार इंच कहाँ से रखेंगे, ऐसे, ठीक है। और पाव इंच हमारे पास दबाव का एक्स्ट्रा रहेगा, तो मैं इसको यहाँ से चार इंच रख लेता हूँ। ये देखिए ऐसे आपको रख लेना है और यहाँ से खींच देंगे हम निशान, यहाँ से कटिंग यहाँ से होगी, है ना। और देखिए एक निशान और बनाते हैं इसका, ऐसे। ये होगी मेरी पीछे जो डॉट रहेगा ना बीच में, इस डॉट को मैं निकाल दूंगा, ठीक है। मैंने ये डॉट कहाँ से लाया, ये देखिए यहाँ से, ठीक है। अब देखिए नीचे क्या करना है, यहाँ से हम क्या करेंगे, सीधे इस निशान को जहाँ जा रहा है वहाँ पर ले जाते हैं, ठीक है, ऐसे गोलाई घुमाते हुए। अब देखेंगे इसका डॉट कितना चाहिए, तो यहाँ से देखिए मैंने सवा दो इंच पर ऐसे रख लिया। अब इस निशान को क्या करना है हमको, कप साइज हमारा लगभग ढाई इंच पर आएगा, डेढ़ इंच हम इसको और ऊपर लगा लेंगे एक मार्क। देखिए मार्क तो लगेंगे, आपको मार्क समझना पड़ेगा अगर कटिंग समझना है तो, है ना। और यहाँ कितना रखेंगे हम, सवा दो इंच, और इसको हम लगाते हैं निशान। ये देखिए ऐसे रखा लेंगे हम ऐसे, और लगभग यहाँ से ऐसे मिला देंगे, ठीक है। ये मैंने एक इंच जो एक्स्ट्रा बढ़ाया है वो बढ़ाकर ही आपको रखना है, ठीक है। इसको हमको यहाँ से ऐसे मिला देंगे हम, लगभग पाव इंच नीचे कर कर, और यहाँ पर भी देखिए हमको ऐसे मिला लेना है, ऐसे। इसको हमको यहाँ पर मिलाकर बीच का कटिंग कर देंगे और फिर नाप के देखते हैं हम इसकी कमर कितनी आ रही है। अब देखिए यहाँ पर मेरे को रखना है गला कितना रखना है, गला रखना है छः इंच तैयार, तो मैं इसको रखूँगा साढ़े छः इंच पर। मैं सीधे में गला नापता हूँ हमेशा, आपको मालूम है। और यहाँ से देखिए ऐसे, और इस गले को अपन कटिंग कर लेते हैं। ये सीधा निशान लगाया हमने, और यहाँ पर से हल्का सा यू शेप में गला को कटिंग करेंगे, ठीक है, ऐसे। अब इसमें कोई डाउट है तो मुझसे पूछ लेना। ये मार्किंग ज़्यादा लग रही है आप लोगों को तो भी मुझे बताना, अगर मार्किंग कम करना है तो उस हिसाब से भी बता दिया जाएगा। लेकिन क्या है, ये चीज़ें सभी आप लोगों को भी समझना ज़रूरी है कि हमने यहाँ पर पॉइंट सेवन फाइव क्यों दिया है। ये पॉइंट सेवन फाइव इस डॉट में मैच हो जाता है, ठीक है, इसलिए दिया हुआ है। और यहाँ से इसको डेढ़ इंच ऊपर क्यों रखा हुआ है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मुझे यहाँ पर ही मिलाना है सब। और अगर मैं इसको मार्जिन सहित नहीं कटिंग करूँगा तो आपको आसान तरीके से मैं इसका नेक्स्ट वीडियो और डाल देता हूँ जिस पर आपको मार्जिन अलग से देना पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए अब मैं इसको कटिंग करता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर आकर हम यहाँ पर रखे हैं दबाव मिलाकर, देखिए ये मैंने ऐसे रखा हुआ है। इतना हम दबाव देंगे दोनों तरफ का, पॉइंट सेवन फाइव का दबाव आएगा कुल। और यहाँ देख लेते हैं हमारी कमर कितनी है, साढ़े सात इंच, वन फोर आएगा ना तीस का, तो साढ़े सात कहाँ आ रहा है, यहाँ पर, मतलब हमारी यहाँ पर आएगी कमर।
ठीक है, इतनी। अब देखते हैं इसका फ्रंट ऐसे रखेंगे हम दबाव के सहित। देखिए मैंने दबाव रख लिया ऊपर, ये पौन इंच का दबाव, ठीक है। यहाँ पर रखकर हम इसको देखते हैं चेक करके। इसको यहाँ पर से हल्का सा मैंने बताया था ना फ्रंट की ड्राइंग आपको देना पड़ेगी। ये हो गया हमारा यहाँ पर दोनों का दबाव मैच। अब देखते हैं हमको फ्रंट कितना चाहिए तैयार। ये दबाव मिला दिया हमने। अब यहाँ पर सिर्फ हमको तैयार फ्रंट चाहिए। फ्रंट चाहिए हमको 9 इंच का। ये देखिए कितनी है यहाँ पर, 9 इंच। अगर इस प्रकार से आप कटिंग करेंगे, ट्राई करिए, आपका ब्लाउज़ बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। और इसके जो अगले वाले वीडियो है ना उनको भी देखिएगा। आपको मैं इसकी कटिंग जो है ना प्रिंसेस कट की डायरेक्ट बताने वाला हूँ, मतलब कैसे मार्जिन अलग से देंगे। अगर आपको वो पसंद आएगी तो उस हिसाब से कटिंग कर लेना, और आपको ये कटिंग पसंद आती है मार्जिन सहित। ये क्या हो गया है मालूम है आपको, ये जो आप फर्मे खरीदते हैं ना, ये उसका तोड़ है। ये परफेक्ट आपका एक बार फर्मा बन गया, आपको इसमें कहीं पर भी मार्जिन नहीं देना है, डायरेक्ट कटिंग कर लेना है ऐसी, और इसको रख लीजिए, हमेशा आपको ये काम में आने वाला है। और इसी का नेक्स्ट वीडियो आपको कटिंग करके बताने वाला हूँ, जिस पर मैं डायरेक्ट प्रिंसेस कट की कटिंग बताऊंगा, जिस पर आपको मार्जिन देना पड़ेगी अलग से। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा। इसी बैग से आपको फ्रंट की कटिंग मिलेगी। अगर आपको उस फ्रंट की कटिंग को समझना है तो इस बैग की कटिंग को हमेशा आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। इतने बड़े गले का मैं वीडियो बनाकर आपको सभी साइज में और सभी चीज़ों में बताने वाला हूँ, तो हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना।